हेलो दोस्तों, जय हिंद, राधे राधे। आज की क्लास में कल अपन ने इस नेक्स्ट क्लास में पढ़ा था रीजनिंग का Classification वाला टॉपिक। इसमें अपन ने पंद्रह क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए थे और आज अपन नेक्स्ट क्वेश्चन को कंप्लीट करने वाले हैं। जय हिंद दोस्तों। देखिए पंद्रह तक अपन ने कंप्लीट कर लिए थे। सोलहवें क्वेश्चन से अपन आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए क्या बोला गया है, निम्नलिखित चार में से तीन किसी न किसी प्रकार से एक समान है और इस प्रकार से ये अपने एक समूह का निर्माण करते हैं। आप बताइए कि इनमें से कौन सा एक ऐसा युग्म है जो अन्य से भिन्न है। क्या बताना है? अन्य से भिन्न बताना है। देखिए पहला ऑप्शन क्या दे रखा है इसमें, डी सी बी। देखो डी कितने पर आता है, फोर, सी कितने पर आता है, थ्री, और बी कितने पर आता है, टू पर। देखो फोर में से अगर माइनस वन किया जाए तो थ्री आ रहा है, फिर इसमें से भी माइनस वन किया जाए तो क्या आ रहा है, टू आ रहा है। यानी कि क्या करके लिखा गया है, प्रत्येक लेटर में माइनस वन करने पर अगले वाला लेटर आ रहा है। देखते हैं सेकंड ऑप्शन में क्या है, एच कितने पर आता है, एट पर आता है। कितने पर आता है, एच एट पर आता है। कितने पर आता है, एट पर आता है। आई कितने पर आता है, नाइन पर आता है। और जे कितने पर आता है, टेन पर आता है। इसमें क्या कर रखा है, प्लस वन करके अगले लेटर को लिखा गया है, यानी कितना किया है, प्लस वन किया है। इसमें क्या किया है, प्लस वन किया है। तीसरा ऑप्शन क्या दे रखा है, देखो के एल एम, के कितने पर आता है, इलेवन पर आता है। एल कितने पर आता है, ट्वेल्व पर आता है। और एम कितने पर आता है, थर्टीन पर। अब देखिए इसमें कितना प्लस प्लस वन किया हुआ है, इसमें कितना किया है, प्लस वन, कितना किया है, प्लस वन। फोर्थ ऑप्शन को देखते हैं, वाई कितने पर आता है, देखो वाई वाई जेड, क्या दे रखा है, वाई वाई जेड, यानी ट्वेंटी सिक्स पर वाई आता है, फिर ट्वेंटी सिक्स, फिर क्या दे रखा है, ट्वेंटी, देखो वाई कितने पर आता है, ट्वेंटी फाइव पर आता है, फिर वाई यानी कि ट्वेंटी फाइव, फिर कितना दे रखा है, जेड यानी कि ट्वेंटी सिक्स पर दे रखा है। अब देखिए यहाँ कितना है, यहाँ एक्स है दोस्तों, क्या है इस क्वेश्चन में मिसप्रिंट हुआ है, यहाँ कितना था, एक्स था, इसका मतलब यहाँ क्या आएगा, क्या आएगा, ट्वेंटी फोर, क्या आएगा, ट्वेंटी फोर आएगा। यानी कि इसमें क्या किया हुआ है, प्लस वन किया हुआ है, और इसमें भी क्या किया हुआ है, प्लस वन किया हुआ है। अब देखो प्रत्येक यानी कि पहले वाले ऑप्शन में क्या कर रखा है, प्लस वन कर रखा है, क्या कर रखा है, पहले वाले ऑप्शन में माइनस वन, फिर माइनस वन, यानी कि फोर थ्री और टू। फोर में से माइनस वन किया तो थ्री आया, और थ्री में से माइनस वन किया तो टू आया। देखो नीचे वाले तीनों ऑप्शन में क्या कर रखा है, प्लस वन करके अगले वाला लेटर लिखा गया है, जबकि पहले वाले ऑप्शन में क्या किया हुआ है, माइनस करके अगले वाला लेटर लिखा गया है। इसलिए कौन सा आंसर होगा, फर्स्ट वाला आंसर होगा। क्या होगा, ये तीनों यानी कि सेकंड, थर्ड और फोर्थ तीनों क्या है, सेम है, बाकी फर्स्ट आंसर क्या है, डिफरेंट है, इसलिए इसका आंसर क्या होगा, फर्स्ट वाला होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर सत्रह, निम्नलिखित चार में से तीन किसी न किसी प्रकार से एक समान है और इस प्रकार से ये अपने एक समूह का निर्माण करते हैं। आप बताइए कि इनमें से कौन सा एक ऐसा है जो अन्य तीन से भिन्न है। भिन्न बताना है। देखिए पहला ऑप्शन क्या दे रखा है, ए बी सी, यानी कि ए कितने पर आता है वन, बी कितने पर आता है टू और सी कितने पर आता है थ्री पर आता है। फिर अगला सेकंड क्या दे रखा है, एफ जी एच, एफ कितने पर आता है सिक्स पर आता है, जी सेवन पर आता है और एच एट पर आता है। फिर क्या दे रखा है आई के एल, क्या दे रखा है आई के एल, आई कितने पर आता है नाइन पर आता है, जबकि के कितने पर आता है इलेवन पर आता है और एल ट्वेल्व पर आता है। कितने पर आता है ट्वेल्व पर आता है। पी क्यू आर, पी कितने पर आता है सिक्सटीन, सेवनटीन और एटीन। ठीक है, अब देखो दोस्तों जरा देखो पहले वाले ऑप्शन में क्या कर रखा है प्लस वन करके अगला वाला लेटर प्लस वन करके फिर अगले वाला लेटर, इसमें भी प्लस वन प्लस वन, इसमें क्या कर रखा है प्लस टू प्लस वन, यानी कि इसमें क्या किया हुआ है प्लस टू और प्लस वन, जबकि इनमें क्या कर रखा है plus one plus one plus one और प्लस वन। ऐसे ही फोर्थ वाले ऑप्शन में भी प्लस वन और इसमें भी प्लस वन कर रखा है, यानी कि तीसरे वाले ऑप्शन को छोड़कर बाकी सारे ऑप्शन में क्या कर रखा है प्लस वन करके लेटर लिखा गया है। और तीसरे वाले ऑप्शन में क्या करा है, पहले प्लस टू किया है फिर क्या किया है प्लस वन। इसका मतलब कौन सा आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री। क्या होगा option number three. Next question देखिए, निम्नलिखित चार में से किसी न किसी प्रकार से एक समान है और इस प्रकार से ये अपने एक समूह का निर्माण करते हैं। आप बताइए कि कौन सा एक ऐसा समूह है जो अन्य तीन से भिन्न है, यानी कि इन चार ऑप्शन में से भिन्न ऑप्शन बताना है। देखिए कीटन, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है बिल्ली का, क्या होता है बिल्ली का बच्चा, क्या होता है बिल्ली का बच्चा, क्या बोलते हैं बिल्ली का बच्चा, क्या बोलते हैं उसे बिल्ली का बच्चा, यानी कि बिल्ली के बच्चे को क्या बोला जाएगा किटन। कुक, देखो कुक, फिर क्या दे रखा है पप, ये क्या होता है कुत्ते का बच्चा यानी पिल्ला, क्या होता है कुत्ते, कुत्ते का बच्चा, कुत्ते के बच्चे को क्या कहते हैं पप। अब देखिए काल्प, ये किसका बच्चा है गाय का बच्चा, यानी कि गाय का बच्चा क्या होता है बछड़ा, गाय का बच्चा, और गाय के बच्चे को क्या बोला जाता है बछड़ा, यानी कि क्या है ये बछड़ा। अब देखो ये बिल्ली का बच्चा है, ये कुत्ते का बच्चा है और ये किसका बच्चा है गाय का बच्चा है, यानी कि कौन सा आंसर डिफरेंट है सेकंड वाला कुक, यानी कि ये वाला डिफरेंस है, यानी कि कौन सा आंसर आएगा सेकंड वाला आंसर आएगा, क्योंकि ये तीनों किसके नाम है किसी न किसी जानवर के बच्चे के नाम है। ये बिल्ली का बच्चा है, ये कुत्ते का बच्चा है और ये गाय का बच्चा है। बाकी ये क्या है कुक, यानी कि ये डिफरेंट है, तो कौन सा आंसर आएगा सेकंड वाला आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित चार में से तीन किसी न किसी प्रकार से एक समान है और अन्य और इस प्रकार से ये अपने एक समूह का निर्माण करते हैं। आप बताइए कि इनमें से कौन सा एक ऐसा है जो अन्य से भिन्न है, यानी कि इन चार ऑप्शन में से वापस भिन्न बताना है। देखो बुक, बुक क्या काम आती है? पढ़ने के काम आती है। क्या काम आती है? पढ़ने के काम आती है। अलमीराज। तीसरा ऑप्शन क्या है? मैगजीन। मैगजीन का मतलब क्या होता है? पत्रिका। क्या होता है? पत्रिका। मैगजीन का मतलब होता है पत्रिका। पत्रिका को क्या करते हैं? पढ़ने के लिए काम आती है। पुस्तक भी पढ़ने के काम आती है, यानी पुस्तक और मैगजीन यानी कि पत्रिका पढ़ने के लिए काम आती है। और नॉवेल्स, नॉवेल्स यानी क्या होता है? उपन्यास। क्या होता है? उपन्यास। यानी कि ये तीन तो क्या है? पढ़ने की सामग्री है। क्या है? पढ़ने की सामग्री है, जबकि अलमिराज का इन तीनों से कोई संबंध नहीं है। तो कौन सा आंसर आएगा दोस्तों? सेकंड वाला आंसर आएगा। कौन सा आंसर आएगा? सेकंड वाला आंसर आएगा, क्योंकि फर्स्ट में क्या है? बुक, और तीसरे में क्या दिया है? मैगजीन, और चौथे में क्या दिया है? नोवेल। यानी कि ये तीनों ऑप्शन तो सेम है, क्योंकि ये तीनों जो वस्तुएं दे रखी है अपन को क्या काम में आती है? पढ़ने के काम में आती है। बाकी ये अलमिराज क्या आता है? पढ़ने के काम में नहीं आता है। यानी कि कौन सा आंसर होगा? सेकंड वाला आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित चार में से किसी न किसी प्रकार से एक समान है और इस प्रकार से ये अपने एक समूह का निर्माण करते हैं। आप बताइए कि इनमें से कौन सा एक ऐसा है जो अन्य तीन से भिन्न है। देखिए फर्स्ट वाला ऑप्शन क्या दे रखा है? आलू। क्या दे रखा है? आलू। सेकंड क्या दे रखा है? प्याज। और थर्ड क्या दे रखा है? गाजर। और फोर्थ क्या दिया हुआ है? गोभी। अब देखिए आलू, आलू को जब भी बोया जाता है तो आलू कहाँ आता है? जमीन के अंदर, यानी कि अंदर आलू लगता है। जब भी प्याज को भी बोया जाएगा तो प्याज कहाँ आएगा? जमीन के अंदर ही आएगा। कहाँ आएगा? जमीन के अंदर। और गाजर भी कहाँ आएगी? जमीन के अंदर ही आएगी, है ना। यानी कि गाजर भी कहाँ आएगी? जमीन के अंदर ही उगती है। जबकि गोभी का जो फूल आता है वो फूल कहाँ आता है? ऊपर आता है, यानी कि ऊपर। अब देखिए इनमें डिफरेंस कौन है? तो गोभी का फूल, क्योंकि आलू, प्याज और गाजर जब भी इनकी खेती की जाती है तो आलू, प्याज और गाजर कहाँ आते हैं? जमीन के अंदर। जमीन के अंदर इनका उत्पादन होता है। जबकि जो गोभी का फूल होता है वो कहाँ आता है? सतह पर, यानी कि ऊपर आता है। इसलिए इसमें कौन सा आंसर आएगा? फोर्थ वाला आंसर आएगा। कौन सा आएगा? फोर्थ वाला, क्योंकि ये तीनों क्या है? जड़ी पादप है, है ना। और ये क्या है? फूल वाला, यानी फूल क्या है? एक प्रकार का फूल, फूल पादप। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित चार में से तीन किसी न किसी प्रकार से एक समान है और इस प्रकार से ये अपने एक समूह का निर्माण करते हैं। आप बताइए कि इनमें से कौन सा एक ऐसा है जो अन्य तीन से भिन्न है। देखो पहला ऑप्शन क्या दे रखा है, जनवरी, फिर क्या दिया हुआ है मार्च, फिर क्या दिया हुआ है अप्रैल, फिर क्या दिया हुआ है मई। यानी कि चार ऑप्शन दे रखे हैं, जनवरी, मार्च, अप्रैल, मई। देखो जनवरी का जो महीना आता है, जनवरी का जो महीना आता है, कितने जनवरी के महीने में कितने दिन आते हैं, जनवरी के महीने में कितने दिन आते हैं, इकतीस। कितने का आता है, इकतीस का। यानी कि जनवरी का जो महीना आता है वो कितने का आता है, इकतीस का आता है। और मार्च, फिर क्या दे रखा है मार्च, फिर दे रखा है अप्रैल, फिर दिया हुआ है फोर्थ ऑप्शन में मई। अब देखिए जनवरी में कितने दिन होते हैं, इकतीस दिन होते हैं। कितने दिन होते हैं, इकतीस दिन होते हैं। और मार्च में कितने दिन होते हैं, तो मार्च में भी इकतीस दिन होते हैं। कितने होते हैं, इकतीस दिन होते हैं। और अप्रैल में कितने होते हैं, तो तीस दिन। यानी कि अप्रैल का जो महीना आएगा उसमें कितने दिन आते हैं, तीस दिन आते हैं। और मई में कितने आते हैं, इकतीस। अब देखिए जनवरी, मार्च और मई कितने दिन की आएगी, इकतीस इकतीस दिन के आएंगे। जबकि अप्रैल कितने दिन का आएगा, तीस दिन का आएगा। यानी कि जनवरी, मार्च और मई, यानी कि ये तीनों तो क्या है, सेम डे, यानी कि इसमें भी इकतीस डे है, इसमें भी इकतीस डे है और इसमें भी इकतीस डे है। पर अप्रैल का जो महीना है उसमें कितने डे आएंगे, तीस डे आएंगे। यानी कि कौन सा आंसर आएगा, अप्रैल। कौन सा आएगा, अप्रैल आएगा, क्योंकि अप्रैल में कितने डे आएंगे, थर्टी डे आएंगे, इसलिए ये डिफरेंट है। इसका मतलब तीसरा वाला आंसर अपना सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित चार में से किस तीन किसी न किसी प्रकार से एक समान है और इस प्रकार से ये अपने एक समूह का निर्माण करते हैं। आप बताइए कि इनमें से कौन सा एक ऐसा है जो अन्य तीन से भिन्न है। अब देखिए ऑप्शन क्या दे रखा है, भारत, जापान, यूरोप और रूस। क्या दे रखा है, भारत, जापान, यूरोप और रूस। देखो भारत क्या है, एक प्रकार का देश है। भारत क्या है, देश। क्या है, भारत एक देश है, तो जापान भी क्या है, देश है। जापान भी एक देश है, भारत देश है, जापान भी क्या है, देश है। जबकि जो यूरोप है, यूरोप क्या है, महाद्वीप है। कितने महाद्वीप है, अरे एशिया महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, ये सब क्या है, महाद्वीप है। क्या है, महाद्वीप है। और रूस क्या है, रूस एक देश है, रूस भी एक देश है। तो देखिए तीन ऑप्शन में तो क्या दे रखा है, भारत, जापान और रूस, ये तीनों क्या है, देश है। क्या है, देश है। जबकि तीसरा जो ऑप्शन दिया हुआ है वो क्या है, यूरोप, और यूरोप क्या है, महाद्वीप है। तो कौन सा आंसर आएगा दोस्तों, यूरोप। कौन सा आएगा, यूरोप, यानी कि ये वाला भिन्न है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि ये तीनों क्या है, तीन देश दे रखे हैं और एक महाद्वीप दे रखा है, तो कौन सा डिफरेंट है, महाद्वीप वाला। तो आंसर भी क्या आएगा, महाद्वीप वाला, यानी कि यूरोप।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित चार में से तीन किसी न किसी प्रकार से एक समान है और इस प्रकार से ये अपने एक समूह का निर्माण करते हैं। आप बताइए कि इनमें से कौन सा एक ऐसा है जो अन्य तीन से भिन्न है। देखिए पहला ऑप्शन क्या दे रखा है, शेर। क्या दे रखा है, शेर दे रखा है। दूसरा दे रखा है चीता, तीसरा दिया हुआ है कुत्ता और चौथा दिया हुआ है भालू। यानी कि शेर, चीता, भालू। शेर, चीता, भालू तो कहाँ रहते हैं, जंगल, यानी कि जंगली जानवर है। शेर, चीता और भालू क्या है, जंगली जानवर है। जबकि इसमें डॉग यानी कि कुत्ता जो दे रखा है ये जंगली जानवर नहीं है। तो कौन सा आंसर आना चाहिए फिर, यानी कि तीसरा वाला, यानी कि डॉग वाला। यानी कि ये क्या है, ये जंगली जानवर नहीं है, कुत्ता एक पालतू जानवर हो सकता है, आवारा जानवर भी हो सकता है। जबकि शेर, चीता और भालू क्या है, जंगली जानवर है। यानी कि ये तीनों एक ही कैटेगरी के हैं, जबकि ये कुत्ता अलग कैटेगरी का है, यानी कि ये डिफरेंट है। तो आंसर भी ये आएगा, क्या आएगा, तीसरा वाला आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित चार में से तीन किसी न किसी प्रकार से एक समान है और इस प्रकार से ये अपने एक समूह का निर्माण करते हैं। आप बताइए कि इनमें से कौन सा एक ऐसा है जो अन्य तीन से भिन्न है। देखो क्या दे रखा है, पहला ऑप्शन डाक, दूसरा क्या दे रखा है रेडियो, फिर क्या दे रखा है टेलीविजन, फिर दे रखा है बिजली। देखो डाक के माध्यम से भी अपन को कोई भी सामग्री यानी कि कोई लेटर प्राप्त होता है। डाक के माध्यम से अपन क्या प्राप्त कर सकते हैं, कोई भी लेटर प्राप्त कर सकते हैं। और फिर क्या दे रखा है रेडियो, रेडियो के द्वारा भी अपन किसी भी प्रकार की सूचनाओं का जो प्रसारण होता है वो अपन सुनते हैं प्रसारण के माध्यम से। टेलीविजन में भी अपन प्रसारण के माध्यम से कोई सूचनाएं, घटनाओं को की जानकारी प्राप्त करते हैं। यानी कि डाक के द्वारा भी अपन, ये क्या है, प्रसारण का एक माध्यम है। किसी वस्तु का अपन प्रसारण करते हैं ना, तो किसका माध्यम है, ये डाक प्रसारण का माध्यम है। और रेडियो भी किसका माध्यम है, सूचना प्रसारण, यानी कि ये किसके माध्यम है, सूचना को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने के लिए काम आने वाले, यानी कि डाक, रेडियो और टेलीविजन। टेलीविजन भी किसका है, सूचना को एक स्थान से दूसरे स्थान पर प्रसारण करने के लिए। तो यानी कि ये तीन तो किस काम के आएंगे, डाक, रेडियो और टेलीविजन, किसके, प्रसारण के काम में आएंगे। जबकि जो बिजली है, बिजली किसके लिए काम में आती है, बिजली अपने प्रकाश यानी कि उजाला करने के लिए, प्रकाश के लिए। किसके लिए, प्रकाश के लिए। इसलिए इसमें आंसर भी क्या आएगा, बिजली आएगा, क्योंकि बिजली इन तीनों से क्या है, डिफरेंट है। देखो डाक, रेडियो और टेलीफोन तो क्या है, सूचना प्रसारण के एक माध्यम है, है ना, सूचना प्रसारण की वस्तु है या माध्यम बोलो आप। पर बिजली क्या है, ये प्रकाश को उज्ज्वलित करने के यानी प्रकाश प्राप्त करने के लिए बिजली का उपयोग करते हैं। तो इसमें कौन सा डिफरेंट है, फोर्थ वाला ऑप्शन। तो आंसर क्या आएगा, फोर्थ वाला आएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखो निम्नलिखित चार में से तीन किसी न किसी प्रकार से एक समान है और इस प्रकार से ये अपने एक समूह का निर्माण करते हैं। आप बताइए कि इनमें से कौन सा एक ऐसा है जो अन्य तीन से भिन्न है। देखो पहला ऑप्शन क्या दे रखा है, व्यापारी। व्यापारी का क्या काम है, किसी भी वस्तु को बेचना, यानी कि ये क्या करता है, बेचने का काम करता है। विक्रेता भी क्या होता है, दुकानदार, और दुकानदार क्या करता है, वस्तु को बेचता है, यानी कि बेचने का काम करता है। होकर, होकर भी क्या है, वस्तुओं को बेचने का काम करता है। और वकील क्या है, वकील का काम है सिर्फ न्याय दिलाना। क्या दिलाना, न्याय दिलाना। जबकि अपन को जो तीन ऑप्शन दिए हुए हैं ऊपर वाले, तीनों ऑप्शन क्या है, व्यापारी, विक्रेता और होकर। ये क्या है, ये तीनों बेचने का काम करते हैं, यानी कि वस्तुओं को बेचने का जो काम करते हैं, ये तीनों क्या करते हैं, वस्तुओं को बेचने का काम करते हैं। क्या करते हैं, वस्तुओं को बेचने का काम करते हैं। क्या करते हैं, वस्तुओं को बेचने का काम करते हैं। जबकि वकील क्या करता है, न्याय दिलाने का काम करता है, है ना। तो डिफरेंस कौन हुआ, वकील, यानी कि आंसर क्या आएगा, वकील आएगा। क्या आएगा दोस्तों, वकील आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित चार में से किसी न किसी प्रकार से एक समान है, इस प्रकार से ये अपने एक समूह का निर्माण करते हैं। आप बताइए कि इनमें से कौन सा एक ऐसा है जो अन्य तीन से भिन्न है। देखो पहला ऑप्शन क्या दे रखा है, कुर्सी दे रखा है। क्या दे रखा है, कुर्सी दे रखा है। फिर क्या दिया हुआ है, चटाई। फिर क्या दिया हुआ है, टेबल। फिर दिया हुआ है स्टूल। अब ध्यान से देखो, कुर्सी, टेबल और स्टूल कौन बनाता है, कौन बनाता है, फर्नीचर, यानी कि कारपेंटर इनको बनाने का काम करता है, यानी कि फर्नीचर है ये। क्या है, फर्नीचर, यानी कि क्या है, फर्नीचर। क्या है ये तीन तो क्या दे रखे हैं, फर्नीचर, यानी कि कुर्सी, टेबल और स्टूल। क्या है, फर्नीचर। जबकि चटाई क्या है, डिफरेंट है, यानी कि आंसर भी क्या आएगा, चटाई आएगा। चटाई क्या करते हैं अपन, बिछाने के काम में आते आती है। जबकि ये कुर्सी, टेबल और स्टूल क्या है, फर्नीचर की सामग्री है, इसलिए आंसर क्या आएगा, चटाई आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित चार में से तीन किसी न किसी प्रकार से एक समान है और इस प्रकार से ये अपने एक समूह का निर्माण करते हैं। आप बताइए कि इनमें से कौन सा एक ऐसा है जो अन्य तीन से भिन्न है। तो पढ़िए, पहले क्या दे रखा है, लखनऊ, फिर क्या दिया हुआ है, मध्य प्रदेश, फिर क्या दिया हुआ है, गुजरात, क्या दिया हुआ है, गुजरात, फिर दिया हुआ है सिक्किम। क्या लखनऊ क्या है, लखनऊ उत्तर प्रदेश की कैपिटल, यानी कि क्या है, राजधानी। मध्य प्रदेश क्या है, एक राज्य यानी कि स्टेट है, ये क्या है, राजधानी है। क्या है, राजधानी है। जबकि मध्य प्रदेश क्या है? एक राज्य है। क्या है? राज्य है। गुजरात भी क्या है? एक राज्य। और सिक्किम भी क्या है? एक राज्य है। यानी कि मध्य प्रदेश, गुजरात और सिक्किम ये तीनों तो क्या है? स्टेट है। क्या है? स्टेट है। जबकि लखनऊ क्या है? कैपिटल, यानी कि क्या है? राजधानी। तो आंसर क्या आएगा? लखनऊ आएगा, क्योंकि लखनऊ डिफरेंट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित चार में से तीन किसी न किसी प्रकार से एक समान है और इस प्रकार से ये, ये अपने एक समूह का निर्माण करते हैं। आप बताइए कि इनमें से कौन सा एक ऐसा है जो अन्य तीन से डिफरेंट है, यानी कि भिन्न है। अब आप जम्मू कश्मीर गए होंगे तो आपको पता होगा इग्लू। इग्लू क्या होता है? बर्फ के घर। क्या होता है? बर्फ के घर। जो बर्फ के घर बनाए जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? इग्लू कहते हैं। झोपड़ी भी क्या है? एक प्रकार का घर है, निवास स्थान है, गरीब का घर। क्या है झोपड़ी? गरीब का एक घर है। क्या है? गरीब का घर होता है झोपड़ी भी एक। और घर क्या है? घर भी एक निवास स्थान है जिसमें अपन निवास करते हैं, अपना घर या अपना मकान। यानी कि ये तीनों तो क्या है? व्यक्ति के निवास करने के स्थान है। जबकि कार्यालय का है, कार्यालय या ऑफिस क्या है? एक दफ्तर होता है। इसलिए इनमें डिफरेंट कौन है? फोर्थ वाला। तो आंसर क्या आएगा? कार्यालय आएगा। क्या आएगा दोस्तों? कार्यालय आएगा, क्योंकि इग्लू, झोपड़ी और घर ये क्या है? निवास स्थान। जबकि कार्यालय क्या है? एक दफ्तर है, ऑफिस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित चार में से तीन किसी न किसी प्रकार से एक समान है और इस प्रकार से ये अपने एक समूह का निर्माण करते हैं। आप बताइए कि इनमें से कौन सा एक ऐसा है जो अन्य तीन से क्या है? भिन्न है। देखो क्या दे रखा है? पुस्तक दे रखा है, फिर क्या दिया हुआ है? पत्रिका दिया हुआ है, फिर दिया हुआ है समाचार पत्र। देखो पुस्तक, पत्रिका और समाचार पत्र, किसी भी बुक को अपन पढ़ेंगे तो उससे अपन को जानकारी प्राप्त होगी, होगी ना। और समाचार पत्र से भी अपन जानकारी एकत्रित करते हैं और पत्रिका यानी मैगजीन से भी अपन जानकारी प्राप्त करते हैं। यानी कि इन तीनों से अपन क्या प्राप्त कर सकते हैं? सूचना या जानकारी। क्या प्राप्त करते हैं? सूचना या जानकारी, है ना, सूचना या जानकारी प्राप्त करते हैं। अब देखो, जबकि फोर्थ ऑप्शन क्या दे रखा है? पुस्तकालय। जबकि पुस्तकालय में क्या रखा जाता है? बहुत सारी पुस्तकें, किताबें, मैगजीन, पत्रिकाएं रखी जाती है। तो कौन सा डिफरेंट है दोस्तों? फोर्थ वाला। यानी कि आंसर क्या आएगा? पुस्तकालय आएगा। क्या आएगा? पुस्तकालय आएगा। और आज की क्लास का नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित चार में से तीन किसी न किसी प्रकार से एक समान है और इस प्रकार से ये अपने एक समूह का निर्माण करते हैं। आप बताइए कि इनमें से कौन सा एक ऐसा है जो अन्य तीन से भिन्न है। देखो पहले ऑप्शन में क्या दे रखा है, कोयल, फिर क्या दिया हुआ है कबूतर, फिर क्या दिया हुआ है पक्षी, और फिर क्या दिया हुआ है कौवा। अब देखो इनमें पक्षी, पक्षी के अंदर तो सारे ही पक्षी आ जाएंगे, पशु पक्षी यानी पक्षी की कैटेगरी में तो कोयल भी आ जाएगा, क्या आ जाएगा, कोयल भी आ जाएगा, क्या आ जाएगा, कोयल भी आ जाएगा, कबूतर भी आ जाएगा, यानी कि कबूतर, कोयल और कौवा ये क्या है, एक पक्षी है। क्या है, पक्षी है। यानी कि अगर पक्षी की बात करें तो पक्षी के अंदर ये तीनों आ जाएंगे, यानी कि एक तरीके से ये पक्षियों का एक समाज हो गया जिसके अंदर क्या आता है, कोयल, कबूतर और कौवा, यानी कि ये तो पक्षी के अंदर आएंगे, जबकि ये तो एक पक्षी है, यानी कि इनमें से डिफरेंस कौन है, तो पक्षी। ये एक वर्ग है, यानी कि एक समूह यानी एक जाति का बोध करा रहा है। पक्षी किसका, पक्षियों की जाति यानी एक जाति का बोध करा रहा है, जबकि ये क्या है, कोयल, कबूतर और कौवा, यानी कि कौन सा डिफरेंट है, तो पक्षी डिफरेंट है। कौन सा है, पक्षी डिफरेंस है। जय हिंद दोस्तों, राधे राधे। आज की क्लास में अपन यहीं तक पढ़ेंगे। इसमें अपन ने आप Classification वाला टॉपिक पूरा कंप्लीट कर लिया है। जय हिंद दोस्तों, राधे राधे।